सन 1905, एलबर्ट आइंश्टाइन ने थेरी ओफ रिलेटिविटी को प्रकाशित किया उस समय भले ही या थेरी कुछी लोगों को समाज आई हो पर इसने हमारे भविश्य में समय आतरक करने की कल्पना को काफी हद तक सच साबित किया पर इस थेरी के अनुसार हम केवल भविश्य में ही समय आतरक कर सकते हैं ना की भूदकाल में क्योंकि हम लाइट की स्पीट से भविश्य में आगे तो जा सकते हैं पर पीछे नहीं आ सकते भूतकाल में समयात्रासंबो ना होने वली बात पर लोगों ने यकीन करना तब सुरू किया जब सन 2009 में स्टीफिन हौकिन्स ने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसमें उन्होंने भविश्य के कुछ समयात्रियों को अपने साथ डिनर पर इन्वाइट किया था पर उनके इस डावत में भविश्य से समयात्रा करके कोई नहीं आया जिससे हौकिन्स ने ये साबित किया कि हम समयात्रा की सायता से भविश्य में तो जा सकते हैं पर हम कभी समयात्रा की सायता से अपने भूतकाल यानिकी पाष्ट में नहीं जा सकते पर हमारे इत्यास में समय समय पर ऐसे कई लोग सामने आये हैं जिनोंने दावा किया है कि वे समय आतरा करके अपने भूत काल के रोमान्चक दुनिया का लुप्ट उठा चुके हैं और ऐसा ही एक दावा हाली में नवा नाम के एक वैक्ति ने किया है सत्रा नामबर दोहजर सत्रा के दिन पेरानॉर्मल एलाइट नामक एक यूटूब चैनल पर एक वीडियो को प्रकाशित किया गया जिसमें एक वैक्ति जिसका नाम नोवा है उसने या बताए कि वा एक समय यातरी है और वा अपनी जान को खत्रे में डाल कर सन दोहजर अठाइस से 2017 में हमें भविसे से जुड़े कुछ बेहत किमती बाते बताने आया है नोवा ने बताया कि सन दोहजर तीन में ही टाइम मशीन का अविसकार कर लिया गया था पर सुरुवाती दिनों में सरकार और खुफिय एजनसी ने उसे आम लोगों से चुपा कर रखा था परन्तु जब या सच्छाई लोगों के सामने आई तो सन दोहजर अठाइस में जनता की मांग और दबाव की चलते समयातर करने की तकनिक को सारवजनिक कर दिया गया अपने बारे में बताते हुए नोवा ने कहा की वह साउथ अमेरिका से है और उसकी उम्र पचास साल है परसन दोहजर अठाइस तक वग्यानिकों ने ऐसे ड्रग्स और दवायों का अविशकार कर लिया है जिसकी साहता से नोवा सारीरिक रूप से किसी 25 साल के यूवक की तरह जवान हो चुका है नोवा ने आगे बताये की वह 2028 से 2021 में गया था और वहां कुछ समय बिता कर वह 2017 में आ गया पर धुर्भागी से अब नोवा किसी कारणवस दुबारा 2028 में नहीं जा सकता और ना ही उसके वापस जाने में कोई उसकी साहता कर सकता है और वह एक तरह से अपने ही भूतकाल में फस गया है नोवा ने अपने वीडियो के जरिये या कहा की वह किसी को भी गुमरा नहीं करना चाता और ना ही वह किसी तरह से लोग प्रियता हासिल करना चाता है बलकि उसका उद्दे से या है कि वह हम सभी को हमारे भविश्य से आउगत करा सके और या बता सके कि भविश्य में समयातर संबो है या तो थी नोवा से जुड़ी बाते पर नोवा ने हमारे आने वाले भविश्य से जुड़ी जो बाते लोगों को बताई वे काफी हरान करने वाली थी उसने बताये कि सन दोहजर अठाइस तक वर्चुल रियालिटी और आर्टिफीसियल इंटैलिजेंस का विकास एक अलग ही इस तर पर पहुँच चुका है भविश्य के लोग अपना जालोतर पैसा टेकनलोजी के विकास पर खर्च कर रहे हैं और सन दोहजर अठाइस सक ऐसे कई कार्स का निर्मार किया जा चुका है जो इलेक्ट्रिसिटी पर चलते हैं और जिने केवल एक बार चार्च करने पर हम लगबख 965 किलोमेटर की दूरी तै कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी पर चलने वाले इनी वहानों के कारण भविश्य में सहरों में मौज़द प्रदुशड की मात्रा काफी कम हो चुकी है नोवा ने आगे बताया कि जिस तरह आज दुनिया में मॉबाइल फोन्स का राच चल रहा है उसी तरह सन 2021 तक पहुश से पहुश से मनिस से मुबाइल फोन से ज़्यादा महत्व एक ऐसी डिवाइस को देने लगेगा जो देखने में पूरी तरह किसी चसमे जैसा होगा पर उसमें आज के केम्पिटरस जितनी प्रोसिसिंग पावर मोजुद होगी और हम अपने दिन भर का ज़्यादा तर काम इसी चसमे की साहता से करेंगे नौवा ने भविश्य में चुने जाने वाले अमेरिके राष्टपती से भी जुड़ी काफी रोचक बाते लोगों को बताई उसने 2020 में अमेरिका में होने वाले प्रेसिडेंटल इलेक्शन के बारे में कहा की मै의 यहाँ अपना विचार या पक्ष नहीं बता रहा हूँ बलकी यह बात मैं 100% गैरंटी की साथ कह रहा हूँ की अमेरिका के अगले प्रेसिडेंट भी डोनाल टरम भी होंगे जो कि 2020 में राष्टपती पत के लिए चुने जाएंगे दोस्तो नोवा को पेरानॉर्मल एलाइट दौरा 700 डॉलर भी दिये गए जिससे नोवा 2017 में अपना जीवन यापन कर सके अंत में नोवा ने जाते समय लोगों से बस इतना कहा की मेरी बाते सुनने के लिए आपका धन्यवाद अब सभी को भविष्य के लिए सुबकामना है दोस्तो नोवा की बात में कितनी सच्चाई है या तो कोई नहीं जानता पर आने वाले 3-4 सालों में हमें हमारे सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा मुझे उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए मैं मिलता हूँ आपको अपने ऐसे एक नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद